हेलो फ्रेंड्स, welcome. ये धन्ने जाट की कहानी है। धन्ना जाट एक एक मतलब पंजाबी होता है और वो एक कहीं पर जंगल में जाता है तो ऋषि मुनियों के साथ रहता है और एक दिन ऋषि मुनियों को कहीं जाना होता है तो वो धन्ने जाट को बोलते हैं कि तू ऐसा करना कि खाना बना के पहले भगवान को भोग लगा लेना, फिर उसके बाद खाना खाना। तो धन्ना जाट बोलता है ठीक है। वो बड़ा सच्चे दिल का होता है और वो जब ऋषि मुनि चले जाते हैं खाना बनाता है और भगवान जैसे राम सीता लक्ष्मण हनुमान जी होते हैं तो उनको बुलाता है कि राम सीता लक्ष्मण हनुमान जी आओ आप भोग लगा लो। और जब राम सीता लक्ष्मण हनुमान जी नहीं आते हैं तो वो बैठ जाता है जिद पकड़कर, जब तक आप नहीं आओगे तब तक मैं खाना नहीं खाऊंगा। और ये देखकर भगवान बड़े इसमें आ जाते हैं चिंता में कि तो ये तो बड़ा हठी है, तो खाना नहीं खा रहा है। तो राम सीता लक्ष्मण जी को और हनुमान जी को आना पड़ता है, उसे साक्षात दर्शन देते हैं और खाना खा के चले जाते हैं। तो वो ऋषि मुनि आकर पूछते हैं कि तूने पहले भोग लगाया था कि ऐसे ही खाना खा लिया था? तो धन्य जाट ने कहा नहीं गुरुजी, मैंने पहले भोग लगाया था और उनको चारों को मैंने खाना खाया, बहुत ज़्यादा खाना खाया था उन्होंने। राम सीता लक्ष्मण जी और हनुमान थे, चार लोग। बोला अच्छा। बोला तूने कब वहाँ यहाँ पे आए थे? बोला हाँ यहाँ पे आए थे। तो उन्हें विश्वास नहीं होता, पर जब वो फिर से बुलाता है तो वो बोलते हैं कि फिर से बुलाओ, हमने भी देखना है। तो वो जब बुलाता है कि आओ भगवान जी भोग लगाओ, और भगवान जी जब आते हैं तो ऋषि मुनि भी आ, उसकी वजह से आ, मतलब भगवान जी के दर्शन कर पाते हैं। राम सीता लक्ष्मण और हनुमान जी के दर्शन कर पाते हैं ऋषि मुनि भी, जो पूरी उम्र उनको हो जाती है तपस्या करते हुए, पर उन्हें भगवान नहीं मिलता और धन्य जट की वजह से उन्हें भगवान के दर्शन हो जाते हैं।